Yeh Rishta kya kehlata hai कि आज के एपिसोड में हमें दिखाया जाता है कि सीरत मंदिर गई होती है प्रार्थना करने के लिए और दूसरी तरफ अक्षरा और आरोही को भी सब कुछ पता चल जाता है। जहाँ पर आरोही ज़िद करती है कि उसे भी मंदिर जाना है, सीरत के साथ प्रेयर करनी है, प्रार्थना करनी है अपनी मम्मी के साथ, अपने पापा के लिए। लेकिन सभी घर वाले कह देते हैं कि बाहर बहुत तेज़ तूफ़ान आ रहा है, घर में ही प्रेयर करो, घर में ही प्रार्थना करो, वैसे भी भगवान हर जगह होते हैं। लेकिन आरोही इस बात को नहीं मानेगी और वो बिना किसी को बताए चली जाएगी घर से। जब अक्षरा देखेगी कि आरोही कहीं अकेले गई है तो वो भी उसके पीछे जाएगी। बाहर बहुत तेज़ तूफ़ान आ रहा होगा। आरोही बार बार मना करेगी अक्षरा को कि मेरे पीछे मत आओ, मेरे पीछे मत आओ, मैं जा रही हूँ मम्मा के पास। और जब आरोही वहाँ पर पहुँच जाएगी, पीछे से अक्षरा भी वहाँ पर मंदिर में पहुँच जाएगी। दूसरी तरफ जो सीरत होगी, सीरत के पास एक मैसेज आएगा कार्तिक का कि वो अब एकदम ठीक है, फ़्लाइट एकदम ठीक है और सब सेफ़ है। बीच में कुछ क्लाइमेटिक कंडीशंस ऐसी हो गई थी जिसकी वजह से ये सब न्यूज़ वगैरह वायरल हो गई थी। तो वो मैसेज करते हैं ऐसा सीरत को, जहाँ पर दूसरी तरफ जो आरोही होती है वो पहुँच जाती है मंदिर। सीरत काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाती है आरोही को देखकर। पीछे अक्षरा भी खड़ी होती है, काफ़ी ज़्यादा तेज़ तूफान आ रहा होता है। सीरत जैसे ही नीचे अक्षरा को लेने जाती है, स्टेयर्स होती है, सीढ़ियाँ होती है और उसका सीढ़ियों में पैर फिसल जाता है और सीरत गिर जाती है और वहीं पर सीरत की डेथ हो जाती है। जहाँ पर जो आरोही होती है वो इसका सारा इल्ज़ाम उस पर अक्षरा पर डाल देती है कि सब कुछ तेरी वजह से हो, अगर तू मेरे पीछे ना आती तो मॉम तेरे को बचाने ना आती और ये सब कुछ होता भी ना। अक्षरा जो होती है वो समझाने की कोशिश करती है आरोही को, लेकिन आरोही नहीं मानती और अक्षरा काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। तो आज के एपिसोड में यही सब चीज़ें दिखाई जाती है, जहाँ पर कल के एपिसोड से हमें जनरेशन लीप देखने को मिलेगा।